आप सभी दर्सकों का स्वागत है मैं हूँ असोग बर्मा देश व प्रदेश की तमाम खबरें देखने के बने रही है हमारे साथ अब नज़र डालते हैं खबरों की तरफ इस खबर के प्रायोचक हैं प्रवांचल मशिनरी अजेंसीज आधेकरित विक्रिता जहां आपको मिलेगा किरलूसकर वप्रकास जेनरेटर के साथ है सेंचुरी प्लाइबूट माइका वा हर्डवेर के सभी सामान हमारा पता है नरावली तनस्क सोरूम और नगरपाली का सिव साथ दो आट तो एक खबर आजमगर से जहां थाना महराजगन पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगया आपको बता दें चोरी किये गए मोबाइल के साथ दो अभिक्तों को पुलिस ने गिरफ्टार किया गया है वहीं चोरी किये गए चार मोबाइल वावाइल असलाह बता दें कि वादी वकदमा चंदरपकाश यादव पुतर ननकु यादव ग्राम युसुफपूर पोष्ट नेवादा थानमाराज गन जनपदा आजमगर द्वारा लेकित तर्शी दिया गया था कि अग्याद चोरों द्वारा इडवट्टा के जुग्गी से 6 मोबाइल रुपया चोरी कर ले गए हैं जिसके समद में थाना स्थानी पर मुकदमा संक्या 350 बटे 23 धारा 380 भादवी बनाम अग्याद चोर के पंजीकरित हुआ जिसकी विवेचना अपनिक्षक शुबाद चंदूबे द्वारा संपाजित की जा रहे थी वेचना से अव्यूक्त अ पुत्र बबलू नोना निवासी कोल मोधीपूर थाना माराजगन जिला आजमगड का नाम अभ्यूक्त में बयान से प्रकास में आया गिरफ तारी की वीरोडे में आपको बता दें तो सलेंद्र को मारे यादो मैं हम राद्वाराव मुकदमा अपरोक्त में बिवेचना से अभ्यूक्त सोनू पुत्र बबलू नोना निवासी कोल मोधीपूर थाना माराजगन जिला आजमगड और दूसरा अभ्यूक्त अनिल नोना पुत्र लालपती निवासी काल मोधीपूर थाना माराजगन जिला आजमगड को फूलिस ने हिरासत मिले लिया है वहीं अभ्यू सब्सक्राइब कर दोना के पास से तीन मोबाइल बरामद हुआ है गिरफतारी बरामदगी के अधार पर विरुद्ध धारा 375 बटे 23 धारा 925 आम्स एक्ट पंच क्रित किया गया है मुकदमा उप्रोप्त में धारा 241 की भादवी की बढ़ती की गई है गिरफतार अभित्तों का चलान मानना लाई किया गया है